ऑस्ट्रेलिया की संसद में एक बिल पास किया गया है, जिस बिल के ऊपर पूरी दुनिया में अब चर्चा हो रही है। ऑस्ट्रेलिया के अंदर अब 16 वर्ष से कम उम्र के बच्चे जो हैं वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे और साथ ही साथ सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, जिम्मेवारी होगी कि वो बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन जो है वो करें। इसको लेकर तमाम इस बात को लेकर अब चर्चा हो रही है, क्योंकि इस तरह के बिल जो हैं वो फ्रांस में, अमेरिका में भी आए हैं, लेकिन उसमें पेरेंटल कंसेंट के साथ, यानी कि अभिभावकों के, गार्डियन के मर्जी के साथ जो है ये बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन के साथ जो है बच्चे सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर सकते थे। लेकिन यहां पर पूरी तरीके से प्रतिबंधित जो है 16 वर्ष से कम उम्र के बच्चों का सोशल मीडिया पे कर दिया गया है। लेकिन अब इस पे सवाल उठता है कि क्या अब स्थिति ये है कि भारत में भी इस तरीके के बिल की मांग उठ रही है, क्या भारत में भी इस तरीके से बिल आना चाहिए? इसी को लेकर कुछ पेरेंट्स हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करते हैं। सर, क्या नाम है आपका?
अभिषेक।
अभिषेक जी, आपके घर में भी बच्चे होंगे, छोटे बच्चे होंगे, क्या स्थिति है सोशल मीडिया को लेकर, कितना इस्तेमाल करते हैं आपके बच्चे सोशल मीडिया को?
मतलब 24 घंटे में मतलब 16 घंटे बच्चे उसी में मोबाइल में ही लगे रहते हैं, तो हम भी चाहते हैं हमारे बच्चों के ऊपर कंट्रोल हो।
तो क्या क्या प्रवृत्ति में आप क्या बदलाव देखते हैं कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, उनके नेचर में क्या बदलाव आप देख रहे हैं?
चिड़चिड़ापन होता है बच्चों को नेचर में ना, वो नहीं होना चाहिए बच्चों के। मतलब जैसे पेरेंट्स से बात भी नहीं करते, कोई अपनी बात नहीं बताते, कहीं जाते हैं आते हैं, कोई लेना देना नहीं है उनको, सिर्फ सोशल मीडिया पे ही एक्टिव रहते हैं।
तो आपको लगता है कि इस तरीके का बिल जो है अब भारत में भी लाने की जरूरत आ चुकी है?
हाँ, होना चाहिए जी।
सर, क्या नाम है आपका?
हिम्मत सिंह बिष्ट।
हिम्मत जी, ये बताएं कि आप पेरेंट्स, एज अ पेरेंट्स बहुत जिम्मेदारी हो जाती है बच्चों को लेकर, लेकिन जिस तरीके से हालात चल रहे हैं, बच्चे सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, किस तरीके के बदलाव उनके नेचर में आप देखते हैं?
देखो, बच्चों को पढ़ाई लिखाई कम और इस पे हर समय फ़ोन पे, फेसबुक पे, इस पे, उस पर, इन पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो बच्चों को नहीं देखनी चाहिए वो भी आती हैं, और वो उसका देखते हैं तो उसको देखने के बाद नेचुरल बात है कि उनका दिमाग गलत जगह पे जाता है और गलत जगह पे लगता है।
तो क्या आपको लगता है कि इस तरीके के बिल की ज़रूरत जो है भारत में भी आन पड़ी है?
इस तरह के बिल की भारत में बहुत सख्त ज़रूरत है और बिल्कुल ऐसा ही आना चाहिए कि ना माँ बाप की सुनी जाए ना किसी की। बच्चों को सोलह के मतलब कहता है अठारह साल तक बिल्कुल भी इससे दूर रखा जाए, अपनी शिक्षा पे ध्यान दो।
सर, क्या नाम है आपका?
विकास गोयल।
विकास जी, ये बताएं कि छोटे बच्चे होंगे आपके घर में, सोशल मीडिया कितना इस्तेमाल करते हैं?
अ, सबसे पहले तो मैं News Nation में एक जिम्मेदार चैनल होने के नाते जो ये मुहिम शुरू करी है, इसके लिए मैं धन्यवाद करना चाहूँगा आपका और News Nation का, जो आपने ये मुहिम शुरू करी। दूसरा, आप जिस बिल के विषय में बात कर रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया समेत यूरोपियन कई देशों के अंदर ये बिल आ चुका है और मैं पूरी तरह से इस बिल का समर्थन करता हूँ, लेकिन कुछ शर्तों के साथ में भारत में लागू करने के लिए सरकार से निवेदन करना चाहूँगा, क्योंकि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के अंदर बहुत सारी एक ज्ञानवर्धक जानकारियाँ भी होती हैं जिसका बच्चे अपना भविष्य के अंदर फ़ायदा भी ले सकते हैं। किंतु परंतु आज की जो जनरेशन है वो पेरेंट्स से कट जाती है, चिड़चिड़ी हो जाती है और जैसा कि अभी मेरे साथियों ने बताया कि वो घर के अंदर भी कुछ बता कर नहीं जाते कहाँ जा रहे हैं, कहाँ आ रहे हैं। और जैसा कि हम देखते हैं आजकल social media पे बहुत सारे ऑनलाइन गेमिंग चल रही है, सट्टेबाजी चल रही है। तो आज की युवा पीढ़ी को सट्टेबाजी से, नशाखोरी से, इन सब चीज़ों से बचाने के लिए social media पर पाबंदियाँ बहुत ज़रूरी हैं। लेकिन social media पे पूरी तरह पाबंदी के खिलाफ़ हूँ मैं कि पूरी तरह पाबंदी नहीं होनी चाहिए। हाँ, कुछ शर्तों के साथ में, पेरेंट्स की सहमति के साथ में उनके ऊपर लागू हो, इस बात का मैं आपसे निवेदन करना
घर में छोटे बच्चे होंगे विकास जी आपके भी, क्या हालात हैं कि कितने घंटे आप देखते हैं उनको कि वो फ़ोन में ही लगे रहें?
हाँ, हालात तो ये हैं कि बच्चों को जो स्कूल से होमवर्क मिलता है, मतलब वो होमवर्क भी कई बार छूट जाता है, लर्निंग वर्क मिलता है वो याद नहीं करते और पूरे पूरा टाइम वो social media पे लगे रहते हैं। जैसा कि हम देखते हैं आजकल पंद्रह सेकंड की, बीस सेकंड की रील्स होती है, वो सोचते हैं कि जैसे हम रील पंद्रह सेकंड के अंदर ख़त्म कर रहे हैं, उसी तरह हमारा लर्निंग वर्क भी पंद्रह सेकंड में ख़त्म हो जाए, रिटर्न वर्क भी पंद्रह सेकंड के अंदर ख़त्म हो जाए। वो चीज़ तो पॉसिबल नहीं है। तो जब वो चीज़ उनकी नहीं होती तो उसके अंदर स्वभाव में चिड़चिड़ापन आता है, माँ बाप से कटते हैं, माँ बाप के प्रति गुस्सा पैदा होता है उनके अंदर, मन के अंदर। तो इस तरह की जो स्वभाव में जो परिवर्तन आ रहा है, इन सब चीज़ों से बचाने के लिए इस बिल की भारत के अंदर बहुत आवश्यकता है, लेकिन कुछ शर्तों के साथ में, पूरी तरह से प्रतिबंध के खिलाफ हूँ मैं।
आ, तो जिस तरीके से विकास जी भी ये कह रहे हैं कि आ, कुछ शर्तों के साथ इस्तेमाल कर दे करने देना चाहिए, लेकिन इस तरीके का बिल अभी भारत में या हम कहें कि भारतीय उपमहाद्वीप में भी हमने नहीं देखा है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया जिस तरीके का बिल लेकर आया, क्या social media की भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है बच्चों को लेकर, जो आप समझते हैं इसको लेकर? क्या
बिल्कुल होनी चाहिए। और मैं तो कह रहा हूँ बच्चों के लिए अब फ़ोन वैसे ज़रूरी है शिक्षा को लेकर, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस लगातार चल रही है, तो या तो कुछ बच्चों के लिए अलग वो होना चाहिए कि ये ये प्रोग्राम उनके फ़ोन में जाएंगे, वो बच्चों के लिए अलग ही हों जो शिक्षा से रिलेटेड हो या उनके ज्ञानवर्धक हो, बाकी कोई भी उनके फ़ोन पे ना जाए। ये कुछ ऐसा गवर्नमेंट को लाना चाहिए कि ये गलत चीज़ें ना देखें फ़ोन के अंदर। इनका जो फ़ोन हो उसके अलग ही फीचर वो हो जिस पे सिर्फ उन बच्चों के लायक ही वो ज्ञान हो।
आ, क्या बच्चों में अग्रेशन यानी गुस्सा जो है वो ज़्यादा देखने को मिलता है आपको?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, मिलता है गुस्सा तो बहुत मिलता है, चिड़चिड़ापन हो जाता है बच्चों के, ढंग से पेरेंट्स से कुछ बात भी नहीं कर सकते वो, ना कुछ बताते हैं, तो वो गलत चीज़ें हैं, ये नहीं होनी चाहिए।
आ, कितने घंटे आपके बच्चे जो हैं आप फ़ोन पर या social media पर इस्तेमाल करते हैं, देखते हैं आप ये?
जनरली अगर मान लीजिए दस घंटे अगर वो जगे हुए हैं या फिर अपने काम कर रहे हैं, स्कूल के होमवर्क के लिए अगर मान लीजिए आधा घंटा समय यूज़ करते हैं तो फ़ोन के लिए डेढ़ से दो घंटे इस्तेमाल करते हैं। मतलब कहने का मतलब यह है कि तीन से चार गुना तक मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, जो कि नहीं होना चाहिए।
अच्छा, जब आप लोग मना करते हैं कि अब फ़ोन का इस्तेमाल मत करो, अच्छा नहीं है, ये नहीं है, तो फिर क्या आपको लगता है कि गुस्सा उनको अंदर आ जाता है?
गुस्सा भी आता है, अग्रेशन भी आता है और चिड़चिड़ापन भी आता है, और यहाँ तक कि हमारे लिए भी मतलब वो एक तरह से अग्रेसिव हो जाते हैं। मतलब कोई चीज़ सामान उठाकर फेंक देना या कोई काम बोलो काम ना करना, इस तरह की चीज़ें उनके अंदर आती हैं, मतलब जो कि स्वभाव से नेगेटिव साइन है किसी भी बच्चे के लिए।
तो देखिए, जिस तरीके से पेरेंट्स का भी एक कंसर्न है, पेरेंट की भी अपनी चिंता है, जिस तरीके से वो लगातार बता रहे हैं कि social media के इस्तेमाल से बच्चों की प्रवृत्ति में किस तरीके के, उनके नेचर में किस तरीके के बदलाव देखने को मिल रहे हैं, गुस्सा आता है, अग्रेशन होता है, अटेंशन स्पैन जो है वो कम होता जा रहा है बच्चों का, तो ऐसे में क्या ज़रूरत जिस तरीके से देखने को मिल रही है दुनिया भर में social media को लेकर कई रेगुलेशंस आ रही हैं, अब उसकी जरूरत जिस तरीके से पेरेंट्स भी ये मान रहे हैं कि अब भारत में भी जरूरत है कि इस तरीके का बिल लाया जाए और उसके बाद social media पर किस कुछ तरीके की खासकर रेगुलेशन के साथ जो है पाबंदियां जो हैं वो लगाई जाएं, क्योंकि जिस तरीके से मनोवैज्ञानिक और शारीरिक तौर पर जिस तरीके से बच्चों को परेशानी हो रही है, पेरेंट्स को परेशानी हो रही है, तो ऐसे में जरूरत है कि social media कंट्रोल को लेकर क्या कई नए बिल जो हैं वो लाए जाएं। जिस तरीके से हम ऑस्ट्रेलिया में देख रहे हैं, फ्रांस में इस तरीके का बिल आ चुका है, अमेरिका में आ चुका है, तो अब जरूरत भारत में भी आ चुकी है कि क्या भारत में भी इस तरीके का नियम लाया जाएगा। अब देखने वाली बात होगी कि सरकार इस तरीके को किस तरह से लेती है इस पूरे मामले को और किस तरीके से इसको लेकर बिल आता है और उसमें क्या-क्या पाबंदियां जो हैं वो लगाई जाती हैं। लेकिन फिलहाल ऑस्ट्रेलिया के ऊपर अब पूरी दुनिया भर की नजरें हैं कि किस तरीके से इस बिल को इंप्लीमेंट किया जाएगा, जहां पर लगातार ये आवाज उठ रही थी पेरेंट्स की तरफ से। और बड़ी बात यह है कि पक्ष और विपक्ष दोनों की तरफ से इस बिल को बहुमत मिला है और दोनों की तरफ से इस बिल को स्वीकार किया गया है, यानी कि पूरे ऑस्ट्रेलिया में इस समय यह बिल लागू होगा और उसके साथ साथ जिस तरीके से जो मांग चल रही थी social media के बिल को लेकर उसको भी अब इंप्लीमेंट किया जाएगा। अब ये देखने वाली बात होगी कि इंप्लीमेंटेशन को किस तरीके से किया जाता है, क्या social media प्लेटफॉर्म्स पर इसको लेकर जिस तरीके से 32 मिलियन डॉलर का फाइन लग सकता है अगर वो इस बिल का उल्लंघन करते हैं, तो ऐसे में देखने वाली बात है कि अब किस तरीके से इस बिल का इंप्लीमेंटेशन जो है वो ऑस्ट्रेलिया में किया जाता है। वीडियो में संदीप सिंह के साथ Harish Jha, news nation, Delhi.
News nation अब WhatsApp पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए News Nation के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।